Hello friends, educational fact channel में आपका स्वागत है। हाजिर है आपके लिए आज की खास अपडेट को लेके। पिछले कल हमने आपको अपडेट दी थी जो आपके पीजी एग्जामिनेशन है, आपके फर्स्ट सेमेस्टर के है, चाहे सेकंड के है, थर्ड के है, फोर्थ के हैं, वो सभी एग्जाम आपके दिसंबर में होने वाले हैं और बारह तारीख से आपके जो एग्जाम है वो स्टार्ट हो जाएंगे। तो जब आपकी डेट शीट की वीडियो हमने अपलोड की उसमें बहुत सारे कमेंट्स आए, तो उन कमेंट्स को लेके ही हम आपके साथ यहाँ पे ये वीडियो लेके आए हैं। इसमें प्रॉब्लम जो है वो एक तो प्राइवेट कैंडिडेट्स के लिए आ रही है, रेगुलर कैंडिडेट के भी कमेंट्स आए हैं और इसमें एक जो एम ए इंग्लिश है उनको भी जो प्रॉब्लम है वो सामने आई है। उन सभी को लेके बातें करेंगे क्या कुछ है, फिर Admit Card आपके जो है वो कब आएंगे, कब तक आएंगे, किस तरह से आप डाउनलोड कर पाएंगे, वो सब बातें इसमें डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जो आपका फर्स्ट सेमेस्टर है प्राइवेट कर रहे हैं, जो प्राइवेट कैंडिडेट को यहाँ पे थोड़ी सी कन्फ्यूज़न होती है तो पता भी नहीं लग पाता है क्योंकि डिस्टेंस मोड पे या फिर जब आप प्राइवेट कर रहे होते हैं तो क्योंकि रिसेंटली ही आपने जो एग्जामिनेशन फॉर्म है वो फिलअप किया होगा तो आपको पता होगा, या अगर आपको पता नहीं है तो आपके जैसे ही फॉर्म फिलअप होते हैं तो उसके तुरंत बाद आपके एग्ज़ाम जो है वो हो जाते हैं। यानी कि अगर आपने अभी अभी अपना जो फॉर्म फिलअप किया है तो आपके जो एग्ज़ाम्स है वो भी आपके दिसंबर मंथ में होने वाले हैं, चाहे आपका प्राइवेट है, रेगुलर है, चाहे आपका इग्नू है। प्राइवेट कैंडिडेट की कौन सी डेट शीट है, इस तरह के भी सवाल आए थे। और जो सबसे पहले बात कर लेते हैं इंग्लिश का जो एक कन्फ्यूज़न है, वो आपका कन्फ्यूज़न तो नहीं कहूँगा मैं, वो गलती ही है। अब ये आपकी HPU से ही दूर होगी क्योंकि जो आपकी एम ए इंग्लिश में पांच सब्जेक्ट्स हैं थर्ड सेमेस्टर में, लेकिन यहाँ पे डेट शीट की अगर मैं बात करूँ तो उसमें चार ही आपके सब्जेक्ट्स मेंशन है। तो पांचवा आपका लिटरेरी टर्म्स करके जो आपका सब्जेक्ट है वो इसमें नहीं है, तो ये आपको HPU से ही कांटेक्ट करना पड़ेगा क्योंकि जितने भी एम ए इंग्लिश वाले हैं उनके बहुतों के मैसेज आए हैं सर की चार ही सब्जेक्ट है डेट शीट में, तो मैंने भी जब देखा तो ये एक्चुअल में ही चार है। तो ये आपको HPU से ही कंफर्म करना पड़ेगा कि क्या कुछ इसमें होने वाला है, या तो इसकी डेट शीट अलग से निकलेगी या फिर आपको सब्जेक्ट भी चेंज करना पड़ सकता है क्योंकि लास्ट ईयर भी इस तरह की कोई प्रॉब्लम जो है वो देखने को मिली थी। बाकी जो आप अगर आपका फर्स्ट सेमेस्टर है या फिर आपका थर्ड सेमेस्टर है, यानी कि जिनका अभी जो लास्ट ईयर जिन्होंने स्टार्ट किया था उनका थर्ड सेमेस्टर हो चुका है, लेकिन जिनने अभी अभी फॉर्म फिलअप किया है, शुरुआत की है जिन्होंने, उनकी डेट शीट कौन सी है, ये इस तरह की कन्फ्यूज़न भी आ, आ रही है क्योंकि दो डेट शीट जो है वो देखने को आपको मिल रही होगी। एक है आपकी प्रीवियस स्टूडेंट्स की, दूसरी आपकी न्यूली आपका CBCS सिस्टम वाली। तो आपकी जो अगर आप न्यू स्टार्ट की है, अगर आपने पिछले साल स्टार्ट की है या फिर आपने की है इसी साल स्टार्ट, अभी पिछले महीने ही अगर आपने एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप किया है तो आपकी डेट शीट जो रहने वाली है वो आपकी ये डेट शीट है जिसमें आपको ऊपर नजर आएगा डेट शीट फॉर एम ए जो भी आपका सब्जेक्ट है under CBCS examination to be held on December 2023। यानी कि अगर आपका CBCS एग्जामिनेशन जिसमें लिखा होगा वो आपकी डेट शीट है। दूसरी जो डेट शीट है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। दूसरी डेट शीट जो है वो आपकी कुछ इस तरह से रहने वाली है जिसमें आपको ऊपर मेंशन होगा डेट शीट फॉर एम ए जो भी आपका सब्जेक्ट है, first second third fourth semesters examination to be held in December. इसमें सीधा है आपका, इसमें CBCS वाली लाइन जो है वो लिखी नहीं है, इसलिए आप इसको ना देखें। अगर आप, अगर आपका कोई रीअपियर है या फिर आपकी जो दो तीन साल पहले आपने स्टार्ट कर दी थी अपनी एम ए, तो आपके कुछ एग्ज़ाम या कोई सेमेस्टर रह गया है तो वो उसके लिए आपकी ये वाली डेट शीट जो है वो आएगी।
Datesheet आपकी सभी की सेम रहती है, चाहे आप एक टोल से करते हैं, प्राइवेट करते हैं, चाहे आप रेगुलर कर रहे होते हैं। तो ये एक तो ये कन्फ्यूज़न था, तो I hope आपको क्लियर हो चुका होगा कि आपकी डेट शीट कौन सी है। दो नोटिफिकेशन है अलग अलग, ये CBCS वाली न्यू स्टूडेंट्स के लिए है, प्रीवियस वालों के लिए सिंपल PG Datesheet वहाँ पे लिखा हुआ है। और दूसरा है आपका Admit Card कब जारी होंगे, तो Admit Card जो है आपके वो सात तारीख तक आपके Admit Card जो है वो आ जाएंगे, सात या आठ तारीख तक। अगर ज़्यादा ही लेट रहते हैं तो नौ तक तो आपके फाइनली आ ही जाएंगे, क्योंकि एग्ज़ाम से तीन चार दिन पहले तो आ ही जाते हैं। कई बार कुछ एक सब्जेक्ट्स में दिक्कत आती है तो वो आपके एक दो दिन पहले आ जाएंगे, यानी कि दस तक तो सभी के ही जो Admit Card है वो जारी हो जाएंगे। जैसे ही वो आते हैं उसके लिए अलग से वीडियो बना के देंगे आपको कि किस तरह से आप उसको Download कर सकते हैं, फर्स्ट सेमेस्टर वाले किस तरह से कर पाएंगे, थर्ड वाले किस तरह से कर पाएंगे। बाकी जो MA English वाला इशू है वो वैसे देखने को MA English में ही मिले हैं ये चार सब्जेक्ट, बाकी में सभी में ही पाँच है। अब ये क्यों है या फिर आपका क्लरिकल मिस्टेक हुई है इसमें या कुछ हुआ है, ये आपको HPU से ही कंफर्म करना पड़ेगा। तो फिलहाल आपके लिए हम यही अपडेट लेके आए थे क्योंकि बहुत सारे जो व्यूवर्स है वो लगातार कमेंट कर रहे थे कि सर हमारी डेट शीट आखिर है कौन सी है। तो आपकी डेट शीट ये है, अगर आपका फर्स्ट सेमेस्टर है CBCS semester से हाल ही में आपने अपना जो एग्जामिनेशन फॉर्म है वो फिलअप किया था, तो ये वाली आपकी जो डेट शीट है वो रहने वाली है, जिसमें ऊपर CBCS examination जो है वो लिखा हुआ है। बाकी एक डाउट ये भी था कि इसमें स्पेशल चांस क्यों लिखा है या इस तरह से क्या कुछ इसमें बातें लिखी गई हैं, तो ये बातें भी इसलिए लिखी गई है क्योंकि ये जो डेट शीट है आपकी जो दूसरे वाली है जो प्रीवियस कैंडिडेट्स के लिए, ये जो डेट शीट है ये आपकी स्पेशल चांसेस वालों के लिए भी है, रीअपियर वालों के लिए है, एक रोल जनवरी एंड जून बैच वालों के लिए भी ये आपकी रहने वाली है। लेकिन जो आपका CBCS से जिनने स्टार्ट किया है उनके लिए अलग से है। तो सिंपल सी यही बात है, इसलिए ये दो नोटिफिकेशन आउट हुई है, क्योंकि आप देखेंगे बहुत सारे कैंडिडेट्स को इस तरह से कन्फ्यूज़न हो रहा है कि एक डेट शीट जैसे फॉर एग्जांपल ये इकोनॉमिक्स की है तो एक ये वायरल हो रही है, दूसरी ओर से वो CBCS वाली भी वायरल हो रही है, तो कन्फ्यूज़न ये हो रहा है कि उनकी वाली कौन सी है। तो ये मैं एक बार फिर से आपको बता दूं कि ये जो डेट शीट है ये है पुराने वाले कैंडिडेट्स की। अगर आपने अभी अभी स्टार्ट किया है न्यू सिस्टम से, फर्स्ट सेमेस्टर है आपका, फ्रेश में आपने फिलअप किया है, फर्स्ट है या थर्ड है, तो आपकी ये वाली नहीं है, ये आपकी दूसरी वाली है जिसमें ऊपर CBCS आपको नज़र आ जाएगा। तो अभी के लिए इतना ही, बाकी आपकी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट कर सकते हैं, बाकी कोई अपडेट आती है HPU की ओर से तो वो हम आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। तो फिलहाल के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय।